Economics virtual classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम अर्थशास्त्र में किसी तथ्य को रोचक बनाने में रेखा चित्र का कैसे प्रयोग किया जाता है उसका अध्ययन करेंगे और इसका अर्थशास्त्र के साथ साथ अन्य विषयों में भी बहुत अधिक महत्व है। इन चित्रों के माध्यम से हम जटिल से जटिल समस्या को रोचक तरीके से प्रदर्शित कर सकते हैं। रेखा चित्र से समंकों में तुलनात्मक अध्ययन किया जा सकता है और आज के युग में रेखा चित्रों का प्रयोग टीवी चैनलों में, किताबों में, समाचार पत्रों में, व्यापार जगत, सरकारी गजटों आदि में हो रहा है। तो आज हम सीखते हैं कि हम कैसे इन रेखा चित्रों का निर्माण कर सकते हैं।
तो सबसे पहले हम सरल दंड चित्र का निर्माण करना सीखेंगे, जिसको हम इंग्लिश में bar diagram कहते हैं। तो हम सबसे पहले एक उदाहरण लेते हैं भारतीय जनसंख्या का। तो भारतीय जनसंख्या को हम सरल दंड चित्र के द्वारा प्रदर्शित करेंगे। तो इसके लिए हमें एक तरफ ईयर और दूसरी तरफ पॉपुलेशन, जिसको हम जनसंख्या बोलते हैं, वो दर्शाएंगे। तो हमने एक्स एक्सिस पे इसको हम एक्स मान लेते हैं। तो यहाँ पर हमने जनसंख्या को दर्शाया 10 करोड़ से लेकर 130 करोड़ तक, और वाई एक्सिस को हमने वर्ष के आधार पर दर्शाया 1911 से लेकर 2011 तक। तो अब हम सबसे पहले इसमें वर्ष देखते हैं। तो 1911 में जो हमारी जनसंख्या थी वो 23.6 करोड़ थी, उसको हमने यहाँ पे दर्शाया है। ये आप देख रहे हैं 20 के बाद यहाँ पर 23.6 करोड़ होगी 1911 में। उसके बाद 1921 में जनसंख्या हुई 25.2 करोड़, उसके बाद 1931 में 25.1 करोड़, 1941 में 27.9 करोड़, 1951 में 31.9 करोड़, 1961 में हो गई 36.1 करोड़ और 1971 में ये हुई 43.9 करोड़, 1981 में ये हुई 54.8 करोड़, 1991 में ये हुई 68.5 करोड़, 2001 में ये हो गई 84.6 करोड़ और 2011 में ये हुई 121.2 करोड़। तो आप देख रहे हैं कि जो हमारी जनसंख्या है उसका जो ग्राफ है वो लगातार बढ़ता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है, अर्थात हमारी जनसंख्या काफ़ी तेज़ी से बढ़ रही है। दो 1911 की तुलना में 2000 में आप देख रहे हो तो हमारी जनसंख्या 121.2 करोड़ हो चुकी है। तो ये जो तथ्य थे इनको हम रेखा चित्र के माध्यम से आकर्षित रूप में प्रदर्शित कर सकते हैं। और जो आपका सरल दंड चित्र है इसमें हम केवल एक ही तथ्य से संबंधित आंकड़ों को प्रदर्शित कर सकते हैं।
इसके बाद है बहुगुणी दंड चित्र, जिसको हम मल्टीपल bar diagram भी कहते हैं। तो एक उदाहरण से हम इसको समझा सकते हैं कि एक कॉलेज में चार संकायों के छात्र और छात्रों की संख्या तीन वर्षों में होने वाले परिवर्तन, मतलब एक कॉलेज में चार संकाय हैं, ग्रुप्स हैं, जिसमें तीन वर्षों में कितने कितने छात्रों ने एडमिशन लिया। तो हम इसमें सबसे पहले 2001, 2002 को लेंगे, फिर उसके बाद 2002, 2003 और फिर 2003 से लेके 2004। यहाँ पे हमने बच्चों की छात्र संख्या दर्शाई है, तो सबसे कम हमने 100 लिया है और सबसे अधिक हमने 600 बच्चे लिए हैं। यहाँ पे हमने वर्ष दर्शाया है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि कला में कितने बच्चे थे, 600। तो यहाँ पे हमने 600 जो यहाँ पे है, यहाँ पे हमने इसको नीले रंग से दर्शाया कला। उसके बाद आप देख रहे हैं 400 बच्चे विज्ञान में, तो इसको हमने ऑरेंज कलर से दर्शाया है विज्ञान। यहाँ पे आप देखो ये विज्ञान है। और उसके बाद वाणिज्य, जिसको हमने हरे रंग से दर्शाया 200 बच्चे। और उसके बाद विधि, जिसमें 150 बच्चे, इसको हमने आ, पीले रंग से दर्शाया। तो हमने देखा कि इस रंगों के माध्यम से हम यहाँ पर छात्रों की जो प्रवेश संख्या उसको यहाँ पे दर्शा रहे हैं, जो बहुत ही आकर्षक और सुंदर लग रही है। इस प्रकार 2002-2003 में भी हम रेखा चित्र में इसको दिखा सकते हैं बार के द्वारा इस प्रकार। और ये तो आपने देखा कि हमने तीनों वर्षों के छात्रों की जो संख्या विद्यालय में कला, वाणिज्य, विज्ञान और विधि को बार के द्वारा विभिन्न रंगों से यहाँ पे दर्शाया, जो बहुत देखने में बहुत ही आकर्षक लग रहे हैं और हमें आसानी से समझ में भी आ रहा है कि किस वर्ष कौन से संकाय में बच्चों ने अधिक एडमिशन लिया है। इसका प्रयोग दो या दो से अधिक संबंधित तथ्यों को समय या स्थान के आधार पर तुलना करने के लिए इसका प्रयोग अधिकतर किया जाता है। इसके बाद आता है अंतर्विभक्त दंड चित्र, जिसको हम बनाएंगे यहाँ पे, और इसमें हमने वही टेबल लिया है जो पहले वाले में लिया था। और इसमें एक अंतर आता है कि इसमें हम सारे छात्रों की संख्या को यहाँ पे जोड़ देते हैं। जैसे ये सारी छात्रों की संख्या, इसको हमने यहाँ पे जोड़ दिया, और यहाँ पे सभी छात्रों की संख्या जिसको हमने यहाँ पर जोड़ दिया है। तो अब इसको बनाएंगे कैसे? सबसे पहले कला के हम छात्र लेते हैं जो हमने 600 लिए हैं, इसको नीले रंग से दर्शाया है। उसके बाद हमने 400 विज्ञान के छात्र लिए हैं जो 600 से लेकर 1000 के बीच में आएंगे, ये 400 बच्चे हो गए यहाँ से यहाँ तक। इसको हमने ऑरेंज रंग में दर्शाया है।
उसके बाद आता है तुम्हारा वाणिज्य, जिसको हमने हरे रंग में दर्शाया है, और ये छात्र संख्या होगी तीन सौ हजार से लेकर तेरह सौ के बीच में। उसके बाद विधि, जो 200 बच्चे हैं, और ये हमने दर्शाया 1300 से लेकर 1500 के बीच में। तो ये 1500 तक यहाँ पर हमारे पूरे बच्चे आ गए हैं। आप देख रहे हो कि यहाँ पे 1500 है, तो इसका टोटल यहाँ पर यहाँ तक 1500 आ गए। तो यहाँ से लेकर ये सारे बच्चे 1500 होंगे जिन्होंने 2001-2002 में एडमिशन विद्यालय में लिया है। इसी प्रकार 2003 2 और 2003 में बच्चों की संख्या दिखा सकते हैं हम। 2003-2004 में बच्चों की संख्या यहाँ पे एक ही बार में हम तुलनात्मक अध्ययन के लिए इसका प्रयोग कर सकते हैं। तो इसका निर्माण किया जाता है ऐसे तथ्यों के लिए जिसकी परस्पर तुलना करनी होती है, और इसको हम कई भागों में विभक्त भी कर सकते हैं। इसके बाद आता है आपका आयत चित्र, जिसको हिस्टोग्राम बोलते हैं। तो इसको बनाने का एक तरीका है कि वर्ग अंतराल जो हमने यहाँ पे लिया हुआ है जीरो से दस, दस से बीस हम यहाँ पे शो करेंगे, और आवृत्ति हम यहाँ से ऊपर की ओर शो करेंगे। तो आवृत्ति में आप देख रहे हैं सबसे छोटी संख्या हमने पाँच लिए, जीरो से पाँच, फिर दस, इसमें पाँच का अंतराल है, और सबसे बड़ी संख्या तीस है, तो तीस तक हम इसको रखेंगे। अब इसको बनाएंगे कैसे? सबसे पहले हमने देखा जीरो से चार में, जीरो से दस में चार संख्या है, तो ये आपका जो ब्लॉक है, ब्लॉक वाइज ये बनेगा, आयात यहाँ तक बनेगा जीरो से चार तक। उसके बाद है आठ, उसके बाद चौदह, फिर बीस, फिर तीस, फिर पंद्रह और छः, अंत में छः। तो आप देख रहे हैं छः। तो इस, इस जो आयत चित्र है इसमें हम ब्लॉक का इस्तेमाल करते हैं और देखने में भी ये बहुत आकर्षित लगता है और सरल भी है और इसमें समय की भी बचत होती है। तो इसका प्रयोग अधिकतर मदों और उनकी आवृत्तियों को आयातों के रूप में प्रदर्शित इसमें किया जाता है। इसके बाद आता है तोरण, ओगिप जिसको बोला जाता है, और इसको हम आवर्ती बहुभुज भी बोल सकते हैं और संचय आवर्ती भी इसको कहा जाता है, और इनको ग्राफ पेपर में बनाया जाता है। इसमें भी यहाँ पे वर्ग अंतराल दिया हुआ है और यहाँ पे प्राप्तांक दे रखे हैं किन बच्चों के कितने कितने नंबर आए, मार्क्स आए। यहाँ पे वर्ग अंतराल है और ये आवर्ती है पहले वाले की तरह, लेकिन इसमें हम क्या करेंगे, बीच में एक रेखा का निर्माण करेंगे। तो जो रेखा हमारी सबसे पहले पाँच से शुरू होगी, फिर हम उसको दस, फिर पंद्रह, बीस, बारह, आठ और पाँच पर हम उसको प्रदर्शित करेंगे। तो इसमें हम आयात के साथ साथ एक रेखा चित्र का, रेखा का भी निर्माण हम इसमें करते हैं। इसके बाद आता है निरपेक्ष कालिक चित्र, और इस चित्र को भी हम रेखा और बिंदु के माध्यम से बना सकते हैं। इसमें हमने यहाँ पे वर्ष लिए हैं और यहाँ पे हमने उत्पादन लिया है। तो इसमें जो भारत में आठ वर्षों के कच्चे लोहे का उत्पादन है उसका हम यहाँ पे एक रेखा चित्र बनाएंगे। तो उत्पादन उन्नीस सौ तिरानवे में 19 टन हुआ, तो इसके लिए हम एक बिंदी बना देते हैं। फिर 21 में उन्नीस सौ चौरानवे में 21 हुआ, उसके बाद 25, फिर 48, 67, 76, 90 और सतानवे। जब हम पूरी बिंदी बना लेंगे तब हम उसके बाद यहाँ पर इसका रेखा के द्वारा निर्माण करेंगे, तो ये रेखा चित्र कहलाएगा। तो इसको बोलेंगे निरपेक्ष कालिक चित्र। इसको बनाना बहुत सरल होता है और इसको ग्राफ पेपर में बहुत आसानी से बनाया जा सकता है। यहाँ पर हम इसको रंग, जो रंग से हम यहाँ बनाएंगे वही रंग हम यहाँ दर्शा दर्शा सकते हैं। इसके बाद है निर्देशांक कालिक चित्र, जिसको इंडेक्स नंबर भी बोला जाता है। इसमें हम दो रंगों का और दो रेखाओं का प्रयोग करेंगे और ये तुलनात्मक करने, अध्ययन करने के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। जैसे हमने इसमें हाई स्कूल और इंटर दो स्कूलों, दो अलग-अलग कैटेगरी का हमने इसमें तुलनात्मक अध्ययन करा एक ही स्कूल के विद्यार्थियों का। तो 2009 से लेकर 2015 तक हमने अध्ययन किया कि बोर्ड परीक्षा फल क्या रहा। तो हाई स्कूल का बोर्ड परीक्षा फल 2009 में जैसे 30 था, तो हमने हाई स्कूल को इसमें दर्शाया है नीले रंग से, तो ये 30 था। उसके बाद 40 हुआ, फिर 60 हाई स्कूल का, हाई स्कूल को नीले रंग, फिर 60, उसके बाद 75, इस तरह ये बढ़ता गया, फिर एक बार कम हुआ, फिर उसके बाद ये 80 पे पहुंच गया है। ऐसे ही हम इंटर स्कूल का लेंगे जिसको हमने ऑरेंज रंग से दर्शाया, पहले 20, फिर 40, फिर 35, फिर 50, 60, फिर उसके बाद 85। तो आप देख रहे हैं ये सबसे ऊपर है। तो तुलनात्मक अध्ययन में हम यही कहेंगे कि आरंभ में हाई स्कूल और इंटर दोनों का परीक्षा फल कम था, लेकिन बाद में दोनों के परीक्षा फल में वृद्धि हुई, लेकिन हाई स्कूल की तुलना में इंटर का परीक्षा फल अधिक उत्तम रहा है, इसमें ज़्यादा वृद्धि हुई है। तो ये जो निर्देशांक कालिक चित्र होता है ये तुलना करने के लिए बहुत ही अच्छा होता है।
इसके बाद आता वृत्त आरेख, जिसको हम पाई डायग्राम बोलते हैं, और इसका प्रयोग उप विभागों को बांटकर आंकड़ों के भिन्न भिन्न प्रतिशत या सापेक्ष मूल्यों को प्रदर्शित किया जाता है। तो यहाँ पे हम एक उदाहरण ले लेते हैं। जैसे हमने यहाँ पे लिया है कि टॉप सिक्स कंट्री लैंग्वेज, पूरे वर्ल्ड में कौन सी भाषा सबसे ज़्यादा बोली जाती है। जैसे इंग्लिश वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा बोली जाती है one point one thirty two billions, Chinese one point one one seven, Hindi point six one five, Spanish point five three four, French point two eight one और अरबिक पॉइंट टू सेवन फोर। तो हमने इनको यहाँ पे दर्शाया कि वर्ल्ड में इतने बिलियंस बोली जाती है, जिनका टोटल यहाँ पे किया है थ्री पॉइंट नाइन फाइव थ्री। हम इसका जो हम पाई डायग्राम बनाएंगे तो इसके लिए हमें परसेंटेज की भी आवश्यकता पड़ जाती है और साथ में एंगल, जो डिग्री, किस डिग्री में कौन सा एंगल बनेगा उसकी भी आवश्यकता हमें होती है। तो परसेंटेज निकालने के लिए हमारा जो सूत्र है वो ये वाला है, जहाँ पे नंबर इंटू सौ बटे टोटल। तो इसके आधार पर हम क्या करेंगे, इसके आधार पर हम परसेंटेज निकालेंगे ये वाली। तो इसका जो इंग्लिश का परसेंटेज आया वो सौ में से हमारा 28 आया, अट्ठाईस दशमलव साठ। ऐसी चाइनीज का अट्ठाईस दशमलव टू फाइव, हिंदी का fifteen point fifty five, Spanish thirteen point fifty, French seven point one zero और अरबिक आया सिक्स पॉइंट नाइन थ्री। अब हम इसको एंगल, क्योंकि जो भी हम रेखाचित्र ये वृत्त बनाते हैं, पाई डायग्राम बनाते हैं, वो 360 एंगल का होता है, 360 होता है और इसके अंदर इन सब एंगलों का जोड़ 360 होता है। तो एंगल निकालने के लिए हमारा जो सूत्र है, एंगल जो हम बनाएंगे उसका सूत्र यहाँ पे दिया हुआ है, परसेंटेज इंटू थ्री सिक्सटी बटे हंड्रेड। इसके आधार पे हम परसेंटेज वो एंगल निकालेंगे। जैसे हमें अट्ठाईस दशमलव साठ का एंगल निकालना है तो परसेंटेज इंटू थ्री सिक्सटी ये आएगा बटे सौ आएगा, तब हमारा ये एक सौ दो दशमलव नौ एंगल आया। जो ये एंगल बना हमारा नीले रंग से हमने जो दर्शाया अंग्रेजी को, तो इंग्लिश जो भाषा है वो वन पॉइंट थर्टी टू है, जो यहाँ पे एंगल आएगा वो आएगा तुम्हारा एक सौ दो दशमलव नौ दशमलव नौ आ जाएगा यहाँ पे। इसी प्रकार आपका चाइनीज है, उसका हमने दर्शाया है ये ब्राउन कलर में, जो एक सौ एक दशमलव सात एंगल बनेगा ये। उसके बाद हिंदी का जो हमारा ग्रे कलर है 55.9, ऐसी स्पेनिश भाषा ऑरेंज का 48.6, फिर फ्रेंच डार्क ब्लू 25.5 और अरबिक ग्रीन है जो आपका बनेगा 24.9। तो जब ये सारे एंगल बन जाएंगे, इन एंगलों का जोड़ 360 होगा। तो इसी को हम पाई डायग्राम बोलते हैं और जो अपने आप में बहुत ही आकर्षक होता है दिखने में, क्योंकि आपने देखा जो डाटा है, तथ्य, इसमें हमें आंकड़े उतने ठीक से समझ में नहीं आ रहे, जटिल आंकड़े हैं। इन जटिल आंकड़ों को इसमें आसानी से, सरलता से दर्शाया गया है, जो हमारे लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी है। तो आज आपने देखा कि किस प्रकार अर्थशास्त्र विषय में हम सांख्यिकी का प्रयोग करके जितने भी हमारे डाटाज हैं उनको हम चित्रों के माध्यम से आकर्षित, सुंदर बना सकते हैं।
अर्थशास्त्र विषय को और अच्छे से समझने के लिए आप मेरे YouTube channel को दिए हुए लिंक पर सब्सक्राइब कर सकते हैं। इसके साथ मेरे YouTube channel को आप मोबाइल से भी सब्सक्राइब कर सकते हैं।